Hi cutie pies, welcome to my class. तो आज हम करने वाले हैं algebraic expression chapter 11 class 8 की worksheet नंबर 2। इससे पहले मैंने worksheet 1 कराई है, जिन्होंने नहीं देखी वो जाके देख सकते हैं। चलिए हम आज बताते हैं कि आप कैसे Multiplication करते हैं algebraicexpressions से। सो क्वेश्चन नंबर 1 है x the power cube, x cube या x the power 3 in bracket x square y plus y square x and bracket close. तो अगर यहाँ पे या तो क्रॉस मतलब मल्टीपल का साइन होगा या तो नहीं होगा। अगर यहाँ पे कोई साइन नहीं that means Multiplication है। और अगर लगा भी देते हैं इस तरह का साइन, मतलब मैं साइन का डिजाइन बता रही हूँ कि Multiplication का साइन होता है और इसमें x ऐसे ही बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होएगा कि x है या साइन है। तो एक तो विदाउट, विदाउट कोई, अ, साइन लगा के मैं बताती हूँ कि ये किस तरह से सॉल्व होता है। और बहुत ही सिंपल है। I hope कि आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन सिर्फ 4 क्वेश्चन है। अगर आप वो 4 क्वेश्चन देख लेंगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी करते हुए। अगर हम मल्टीपल कर रहे हैं एक्स की पावर 3 का, तो ये 2 पार्ट्स हैं। देखिए आप ध्यान से, this part 1, this is a part 2। तो पहले फर्स्ट पार्ट से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही करते हैं। तो हम इसको कैसे करेंगे, तो एक्स क्यूब है, मल्टीप्लाई हो रहा है तो Multiplication का साइन लगाएंगे। किससे हो रहा है, एक्स स्क्वायर और वाई से, और क्या करेंगे, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। फिर क्या आता है, साइन प्लस, तो साइन प्लस लगा देंगे। इतना सॉल्व हो गया। नेक्स्ट स्टेप है, ये एक्स पावर 3 का Multiplication नेक्स्ट पार्ट से होगा, मतलब दूसरे पार्ट से होगा। तो वो पार्ट ये है। तो किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, एक्स पावर 3, Multiplication का साइन लगाएंगे इनटू वाई स्क्वायर और एक्स, ठीक है। और हमने ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब हम इसको करेंगे मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करते हैं तो कैसे करते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई कांस्टेंट नहीं है, मतलब नंबर्स नहीं है, वेरिएबल्स हैं, एक्स की पावर 3 और एक्स की पावर 2। तो क्या होता है, जब हम वेरिएबल्स की जो पावर्स होते हैं उसको ऐड करते हैं Multiplication में, ना कि मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे हो जाएगा बेस एक्स है दोनों का और इनकी पावर साइड हो जाएंगे 3 प्लस 2 5 हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ पे है वाई, तो अगर उसका कोई वेरिएबल नहीं मैचिंग है तो जो बचा है वो सीधे सीधे लिख देंगे। देखिए साइन प्लस है तो यहाँ पे साइन प्लस लगा देंगे, ठीक है। और देखिए एक्स की पावर 3 एंड एक्स है और वाई स्क्वायर है, ठीक। एक्स की पावर 3 ये है, अगर जहाँ पे कोई पावर्स नहीं तो वो 1 मानते हैं, तो 3 प्लस 1 हो गया एक्स की पावर 4। और यहाँ पे अब क्या बचा, यहाँ तो कुछ नहीं है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर यहाँ पे लिख देंगे और ये इसका हो जाएगा आंसर, ठीक है। I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 2।
देखिए यहाँ पे है टेन एक्स की पावर थ्री, देखिए Multiplication का साइन है, ठीक है, क्रॉस में multiply multiplication, okay. Five x minus six y square, इसमें माइनस भी है और देखिए कांस्टेंट भी है नंबर से वेरिएबल के साथ। अब इसको कैसे मल्टीप्लाई, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। टेन एक्स ये पार्ट वन, ये पार्ट टू, इन दोनों से पहले फर्स्ट इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर दूसरी बार उससे मल्टीप्लाई होगा। तो पहले हम एक से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब भी कंफ्यूज होना वैसे तो बनता नहीं है, लेकिन आप क्या करेंगे, टेन एक्स जिसे मल्टीप्लाई करेंगे वो पहले लिख लेंगे, Multiplication का साइन लगाएंगे और जिसे मल्टीप्लाई करेंगे वो लिख लेंगे। फिर क्या करेंगे, ब्रैकेट क्लोज लिख देंगे। फिर उसके बाद जो भी साइन होगा प्लस माइनस वो यहाँ लिख देंगे। फिर क्या होगा, एक पार्ट से Multiplication होगी तो नेक्स्ट पार्ट क्या है, this part. अब इसे क्या होगा, Multiplication होगा, किसका होगा, ten x the power three multiply by minus six y square, ठीक है। तो इसको अब हम ब्रैकेट क्या कर देंगे, क्लोज करेंगे, सॉरी माइनस साइन नहीं लिखेंगे यहाँ पे, तो माइनस मैं, मैंने पहले ही लिख लिया, तो ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। साइन नहीं लिख रहा होता, मैंने गलती से लगा दिया, ओके। तो अब क्या होगा, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, तो यहाँ लिख लेंगे फिफ्टी और एक्स दी पावर थ्री और यहाँ one x the power four हो जाएगा, ओके। माइनस, अब देखिए यहाँ माइनस, यहाँ माइनस आ गया, टेन इंटू सिक्स हो गया सिक्सटी, ठीक है, x the power three and और यहाँ पे एक्स दी पावर है ही नहीं। जब वेरिएबल सेम ना हो तो जो बचे हो वो लिख देने चाहिए, x the power three and y square, ये इसका आंसर हो गया। अब यहाँ पे देखिए बच्चे कंफ्यूज ना हो कि मैंने माइनस सिक्स वाई क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हम इससे मल्टीप्लाई करें और साइन मैंने पहले ही लिख लिया है, तो इसलिए यहाँ पे लगाना नहीं था इस। अब आप समझ गए। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री फ्रैक्शंस में है, ठीक है, वो कैसे करेंगे मैं बताती हूँ। देखिए minus seven by two x square है और in bracket two by seven x square plus four y square and bracket close. तो मतलब इस पूरे पार्ट को हम क्या करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद इससे मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे लिखेंगे आपको ये समझना है, बस सिंपल है। माइनस सेवन बाई टू और एक्स स्क्वायर है। आप बहुत ध्यान रखेंगे कि जो पार्ट है वो पूरा पहले आप लिख लेंगे, फिर Multiplication का साइन लगाएंगे, जो दूसरा पार्ट है उसको भी पूरा लिख लेंगे, टू बाई सेवन और एक्स स्क्वायर, ठीक है। और इसका ब्रैकेट क्लोज कर देंगे जैसे हमने पहले किया है, और यहाँ पे साइन प्लस का है, प्लस लगा देंगे, ओके। हम किसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, minus seven by two x square, तो पूरा वही लिख लेंगे। तो हम लिखेंगे minus seven by two X square, okay, multiply by four y square, four y square, okay, and bracket close. Simple हो गया, क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करना हमें, आप देखिए, देखिए Multiplication का साइन है, किसी को किसी से भी कट कर सकते, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे माइनस है, ये प्लस है, तो माइनस प्लस क्या हो गया, माइनस, ठीक है। वन तो नहीं लिखेंगे यहाँ पे, वन वन बचा, x the power two, x the power two क्या हो जाएगा, एक्स दी पावर फोर, बस ये बचा और ये लिख दिया। साइन क्या है यहाँ पे, प्लस का, बहुत ध्यान से मैं करा रही हूँ, ध्यान से देखिए कभी, प्लस। अब देखिए यहाँ टू है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यहाँ टू आए और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, और ये माइनस, माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है। तो पहले आप इसको ब्रैकेट में लिखेंगे माइनस फोर्टीन, क्योंकि माइनस का साइन आ रहा है। अब क्या है, देखिए ये ये हो गया सारे कांस्टेंट, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ वाई स्क्वायर, कोई वेरिएबल सेम नहीं है तो वो वेरिएबल वैसे ही लिख दिए जाएंगे, ठीक है, जो अल्फाबेट्स हैं, ठीक है। अब क्या होगा, माइनस प्लस, पहले मैं नेक्स्ट देखिए ये जैसा लिखा है इसके आगे कोई दिक्कत नहीं, ये ऐसे लिख देंगे क्योंकि इसके साथ कुछ भी नहीं है। तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, और ये हो गया fourteen x square and y square, ये हो गया इसका आंसर। I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है one by ten x in bracket two by five x square plus one by four y square. वो था सिंगल था फ्रैक्शन, ये है कि डबल फ्रैक्शन है। इसको कैसे करते हैं, इसको कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए इसको भी बता दें। बहुत ही सिंपल है, आपको सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करना है, जो भी पार्ट है आप उसको जैसे लिखा है आपको वैसे लिख देना है, दूसरे पार्ट को भी उसको मल्टीप्लाई करके वैसे लिख देना है। तो सबसे पहले वो पहले पार्ट से मल्टीप्लाई होगा, और बहुत सारे भी होंगे तो वन बाय वन ही मल्टीप्लाई होगा। फिर क्या होगा, पहले मैं आपको करके दिखाती हूँ। One by ten x multiply by two by five x square and bracket close, फिर साइन किया प्लस का, वो हमने लगा लिया प्लस का साइन। नेक्स्ट में multiply one by ten x multiply by one by four y square, ठीक है, ये इससे हो गया था मल्टीप्लाई, और ये अगेन इससे मल्टीप्लाई, यही, ठीक है। इतना समझ में आई होप आपको आ गया होगा, ठीक है। अब आपको देखिए मैंने Multiplication क्या होता है, बहुत ईजिली हो जाता है। टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है। अब और वन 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 ज़ा वन हो गया, ठीक है। तो चलिए, क्योंकि अभी फ्रैक्शन नीचे है बचा है, तो वन हो गया अपॉन फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव लिख लिया, ठीक है, ये कांस्टेंट हो गया। अब x बचा, यहाँ x बचा, यहाँ टू बचा, यहाँ वन बचा, तो x की पावर क्या हो गया थ्री, ठीक है। ये पूरा सॉल्व हो गया। साइन किसका है, प्लस का, यहाँ प्लस का साइन लगा देंगे, ठीक है। देखिए ऊपर वन वन है तो वन वन ज़ा वन, ओके, और टेन फोर ज़ा फोर्टी, फोर्टी लिख दिया।
ये बहुत सिंपल था। अब देखिए वेरिएबल में क्या एक्स बचा और वाई स्क्वायर बचा, क्योंकि एक दोनों से नहीं मिलते जुलते हैं तो उनको एक्स और y square as it is लिख देंगे। देखने में क्वेश्चन लगता है बहुत ही डिफिकल्ट होगा, लेकिन होता नहीं, जब आप करेंगे तो बहुत ही ईजिली सॉल्व हो जाएगा। बस इसको और कुछ सॉल्व नहीं करना, यही इसका आंसर है। ठीक है, आई होप आपको वीडियो समझ में आई, अच्छी लगी, और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे मैसेज करें। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो मुझे बताएं, तो मैं आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक subscribe करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.